इतने लंबे इंतजार के बाद आखिरकार राम मंदिर निर्माण की शुभ घड़ी आ गई है। पाँच अगस्त को मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन होना है और प्रधानमंत्री मोदी इस ऐतिहासिक क्षण का हिस्सा बनने के लिए अयोध्या पहुँचने के लिए निकल चुके हैं। इस शुभ घड़ी के लिए अयोध्या में जोर शोर से तैयारियाँ की गई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद भूमि पूजन की तैयारियों का जायजा लेने पहुँचे थे। मंदिर निर्माण और भूमि पूजन की तैयारियों के बीच एक खास बात है जो भक्तों को आकर्षित कर रही है, वो ये है कि श्री राम को पहनाने के लिए पोशाक भी तैयार की जा रही है। भूमि पूजन के शुभ अवसर पर रामलला को जो पोशाक पहनाई गई है, आपको बता दें कि उसे अयोध्या के ही एक परिवार ने तैयार किया है। ये परिवार पिछली चार पीढ़ियों से रामलला के लिए पोशाक बनाने का काम करता आ रहा है। परिवार के भगवत प्रसाद और शंकरलाल के द्वारा भूमि पूजन पर रामलला को पहनाए जाने वाली पोशाक तैयार की गई है। परिवार के टेलर भगवत प्रसाद की माने तो उनका कहना है कि वो प्रधानमंत्री मोदी के अयोध्या आने से बहुत खुश हैं और उनका कहना है कि पीएम बहुत ही पवित्र दिन यहाँ पर आ रहे हैं। बहुत लंबे इंतज़ार के बाद ये घड़ी आई है। उन्होंने ये भी बताया कि राम मंदिर के लिए संघर्ष तब शुरू हुआ था जब उनका जन्म भी नहीं हुआ था और अब इसी परिवार के हाथों से बनी पोशाक रामलला को पहनाई गई है। राम मंदिर निर्माण के भूमि पूजन की खुशी सिर्फ देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया भर में देखी जा रही है और इसे जश्न के तौर पर मनाने की तैयारियां भी जोर शोर से की गई है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।